How to fix vibration not working problem in any OnePlus series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में vibration not working problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको यहाँ पे वाइब्रेशन के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आते हैं, कुछ भी इस तरीके का प्रॉब्लम आते हैं, मोबाइल पे वाइब्रेशन काम नहीं करते हैं, आपको कॉल आ रहा है, कॉल पे वाइब्रेशन नहीं है, मैसेज आ रहा है, मैसेज पे वाइब्रेशन नहीं है, ठीक है, आपने वाइब्रेशन मोड पे कर दिया फ़ोन को लेकिन फिर भी वाइब्रेशन नहीं है, तो आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही मैं आपको इस वीडियो में बताना चाहता हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिए, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करें, आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे भी फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चीज़, आप सेटिंग को फॉलो कीजिए। सेटिंग जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो मेक श्योर आपके डेटा वगैरह यहाँ पे, आई I mean mean, आपके जो डू नॉट डिस्टर्ब मोड है, डी एन डी सर्विस, ये सारे के सारे ऑफ होना चाहिए, ठीक है। तो सारे डी एन डी सर्विस आपका ऑफ होना चाहिए। डी एन डी सर्विस आप यहाँ पे ऑफ ही रखिए और उसके बाद आपका फ़ोन जो है उसको रिंग मोड पे सेट करके रखिए। वाइब्रेशन यहाँ पे ऑन कर दीजिए। वाइब्रेशन ऑन करते ही आपका वाइब्रेशन चालू हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आप सर्च करने जाते हैं तो और ऑप्शन नहीं है, टच वाइब्रेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सारे साथ दोस्तों यहाँ पे आपको हैप्टिक वाइब्रेशन वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाते हैं। तो उसके लिए हमें दोस्तों सर्च करना पड़ेगा क्योंकि वो सेटिंग थोड़ा अंदर पे आपको मिल सकते हैं। तो इस तरीके का ऑप्शन है, सिस्टम पर मिलेगा, सिस्टम पे, तो सिस्टम पर जाते हैं और कहाँ पे है ये सेटिंग, तो यहाँ पे भी ये सेटिंग नहीं है, सिस्टम अपडेट के अंदर पे नहीं होगा, एक्सेसिबिलिटी के अंदर पे, ठीक है, एक्सेसिबिलिटी के अंदर पे ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये है वाइब्रेशन, तो रिंग ऑन वाइब्रेशन इसको ऑन कर दीजिएगा, ठीक है, रिंग वाइब्रेशन इसको ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद नोटिफिकेशन वाइब्रेशन को ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद टच फीडबैक आपको ऑन करना है या नहीं करना है वो आप डिसाइड कर लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन सॉल्यूशन बस यही नहीं है, ये तो बस सेटिंग है। अभी सॉल्यूशन कैसे करें? सॉल्यूशन के लिए दोस्तों आप अपने मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कीजिए या फिर रिस्टार्ट कीजिए, दोनों में से आप दोनों ही करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन दोनों में से कोई एक करना चाहते ही कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए रिस्टार्ट के बाद भी सॉल्व नहीं हो रहा प्रॉब्लम, तो आप सेफ रिबूट के लिए जा सकते हैं। उसके लिए सेफ रिबूट कैसे किया जाते हैं, पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड कीजिए, पावर ऑफ के बटन को दो सेकंड क्लिक कीजिए, उसके बाद ओके कीजिए, ठीक है। यहाँ पे मैंने ओके नहीं किया क्योंकि ओके करने से फ़ोन बंद होकर रिस्टार्ट होते हैं, तो आपको ये चीज़ करना है। उसके बाद चेक करके देखें, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। बाय एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो सिस्टम पर जाइए, उसके बाद सिस्टम अपडेट पर क्लिक कीजिए एंड देन सिस्टम को अपडेट कीजिए। जैसे ही दोस्तों आपका सिस्टम अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है दोस्तों यहाँ पे अपना जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो Vibration Not Working Problem इसी तरीके से सॉल्व होगा। इसके रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें comment करके बताएं या फिर Twitter पे फॉलो करके मैसेज करें। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.